Amit Gupta press conference કરી રહ્યા છે, આવો જોઈએ.
वो एक सिंक होल था, मतलब उसमें लिक्विड, मतलब ज़मीन भुआ की तरह नीचे बैठ गई थी जब खोखरा में इंसिडेंट हुआ था। लिक्विड आने का इस तरीके का पहला इंसिडेंट है, क्योंकि अहमदाबाद में ओल्ड सिटी में बहुत जगह टंकाज और बोरवेल्स हैं घरों में, तो हम लोगों ने नॉर्मली काफ़ी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है और जहाँ जहाँ पर हैं उनको हम लोग ब्लॉक करने के बाद ही TBM चलाते हैं। अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, जैसे ये पर्टिकुलर केस में घर के अंदर कोई इंडिकेशन नहीं है कि कोई बोरवेल है, मिस्टर शेख की फैमिली को भी नहीं पता था, और फ्लोर और दीवार के बीच में से ये लिक्विड बाहर आ रहा था, जो कि कोई गैप रह गया या नीचे की सॉइल रबल से बनाई हो, प्रॉपरली फाउंडेशन नहीं बनाया हो, इस वजह से बाहर आया। पर हम लोग एक बार फिर से पूरा प्रिकॉशन लेते हुए काम करेंगे और उम्मीद करते हैं कि ऐसी तकलीफ आगे फिर नहीं आएगी।
सर, लेकिन एफकॉन कंपनी जहाँ काम करती है वहीं ऐसा प्रॉब्लम होता है, L&T करती है वहाँ ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता सर।
नहीं, अभी L&T जिस एरिया में काम कर रही है, अभी तक वो रेलवे यार्ड में ही काम कर रही थी। अभी तक एफकॉन ने करीब 800 मीटर करीब टनल बोरिंग की है और उसमें किसी भी रेसिडेंशियल एरिया में से पास नहीं हुआ, इसलिए फ़िलहाल कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई है। बाकी शहरों में भी जहाँ जहाँ टनल बोरिंग मशीन काम करती है, एक आध इंसिडेंट ऐसे ज़रूर होते हैं। तो it is not something कि एफकॉन कंपनी से ही रिलेटेड ये इशू है, ये कहीं भी आ सकता है डिपेंडिंग अपॉन वहाँ पे इंफॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल है या नहीं है। मगर चूंकि इस एरिया में 2 इंसिडेंट हो चुके हैं, तो जो बाकी रिमेनिंग पोर्शन है उसको एक बार फिर हम लोग और अच्छे से दिखवाने के बाद काम शुरू कराएंगे।
ट्रायल रन में जो PM आने वाला है, वो कंफर्म हो गया है?
अभी तक उसकी कोई कंफर्मेशन नहीं मिली है।
સર, અનેક જગ્યાએ આ વરસાદ ચોમાસા દરમિયાનની વાત કરવામાં આવે તો જ્યાં મેટ્રો સ્ટેશન બની રહ્યા છે તેવી જગ્યા ઉપર જમીન ધોવાઈ જાય છે અને આ સ્ટેશનને કારણે પણ આવા સમસ્યા ઊભી થઈ રહી છે, તો એ બાબતે શું વિચારણા ચાલી રહી છે?
आप शायद 132 फीट रोड के पास की बात कर रहे हैं, जो पिछले अभी मानसून में वहाँ पर एक सिंक होल हुआ था, बट वो सिंक होल मेट्रो की वजह से नहीं हुआ। हम लोगों की जो स्टेशन बनता है या वायडक्ट बनती है, उसकी फाउंडेशन पाइल्स जो होती हैं वो करीब 30 मीटर डीप होती हैं, तो वो सिंक होल मेट्रो की वजह से नहीं है। उसके बगल में जो यूटिलिटी की पाइपलाइंस होती हैं, उन पाइपलाइन में लीकेज था, जिसकी वजह से ऊपर की सॉइल बह गई थी। बट उसमें मेट्रो का ना कोई रोल है और ना ही मेट्रो को ऐसे किसी सिंक होल से कोई फ़र्क पड़ेगा, कोई सेफ्टी पे फ़र्क नहीं पड़ेगा हमारे स्ट्रक्चर्स पे। Thank you.
તો સીજીએમ Amit gupta press કોન્ફરન્સને સંબોધી રહ્યા છે.